मित्रों, आज से दो साल पहले मैंने जंगल से एक पौधा दिखाया था, जिसमें मैंने मेंशन किया था कि ये पौधा 20-20 किलोमीटर से एक विशेष प्रकार की तितली को, सफ़ेद तितली को बुलाता है। जब पेड़ पर फूल आते हैं तो वो छोड़ता है एक विशेष प्रकार का तरल पदार्थ, जिससे तितलियाँ आकर्षित होकर उस पर आती हैं। आज मैं उसी की याद में ये पौधा दिखा रहा हूँ मित्रों। ये देख लें, इस पे देखो, ये ये देखो, ये लाल कीड़ों को, जिसका मैं नाम लिख दूंगा, ये पौधा विशेषकर लाल कीड़ों को, देखिए अब मैं इसको टच करके देखता हूँ, आप ये समझ रहे होंगे कि ये जिंदा है कि नहीं। देखिए, देखिए ये हैं, ये पौधा है कुकरैधा का। इसका बॉटेनिकल नाम भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये पौधा और मित्रों दूसरा पेड़ लाता हूँ, देखिए ये पौधा, ये है हस्ती शुनडी का पौधा। ये दोनों पौधा इस कीड़े को आकर्षित करते। तो ये देख लें, ये हस्ती शुनडी का पौधा है, इसका बॉटेनिकल नाम मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और ये है कुकरैधा का पौधा, जिसका नाम भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये देखें कितना प्यारा जो है सीन है, इसमें चल रहे हैं ये। और ये देखें मित्रों, इस पर दूसरा कोई भी कीड़ा नहीं है। और इस पर भी देख लो मित्रों, ये देखें मित्रों, देख रहे हैं आप। तो ये दोनों पौधे कुकरैधा और हस्ती सुंडी का पौधा पर ये लाल कीड़े होते हैं। और ये देखिए बड़ा वाला है, जो ये बड़ा हो गया है और सब इसके मुझे ऐसा लगता है कि बच्चे हैं। ये देख लें मित्रों, ये पौधा जो है लाल कीड़ों को आकर्षित करता है। दोनों पौधे एक साथ मैं दोनों दिखा रहा हूँ, ये कुकरैधा का और ये हस्ती सुंडी का। तो मित्रों, ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ नमस्कार, नेत्रपाल दुर्गादास KUSHWAHA, कल्याण।